नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में जयप्रकाश पावर वेंचर स्टॉक को डिस्कस करेंगे। इस समय बाजार तो थोड़ा बहुत ठीक दिख रहा है, लेकिन जयप्रकाश पावर वेंचर जो है वो थोड़े बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिख रहा है। और इस समय जो जेपी एसोसिएट्स था उसमें ये न्यूज आया है कि जो वन टाइम सेटलमेंट को लेकर के खबर थी वो वाइप्ड आउट होते हुए दिखा है, उसको रिजेक्ट कर दिया गया है। तो क्या इसका इंपैक्ट जयप्रकाश पावर वेंचर पे दिखेगा क्या? I don't think so. और इसके लिए तो एक सर्कुलर भी कंपनी ने जारी करा था कि ये दोनों एक अलग अलग एंटिटी है और जेपी एसोसिएट्स अगर डिफॉल्ट होती भी है तो ऑपरेशनल और फाइनेंशियल कुछ भी इंपैक्ट जयप्रकाश पावर पे नहीं दिखेगा। जो ऑप्टिमम जो इसके कैपेसिटी है उस पर कंपनी अभी भी कार्य करते दिख रही है। तो एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करेंगे। अभी भी स्टॉक की डिलीवरी बेटर है, लेकिन टेक्निकल थोड़ा अंडर परफॉर्म पास्ट सिक्स मंथ से दिख रहा है। वॉल्यूम देखेंगे तो ये jp power का, मैंने ये जेपी एसोसिएट्स खोल दिया। अगर jp power के वॉल्यूम अगर आप देखें तो ठीक ठाक वॉल्यूम के साथ स्टॉक ट्रेड कर रहा है, फोर करोड़ वॉल्यूम के साथ। और अगर इसके चार्ट को देखें तो वीकनेस तो मुझे नहीं दिख रहा है, लेकिन इस समय एक मेजर रेजिस्टेंस पे दिख रहा है, जिस रेजिस्टेंस से ब्रेकडाउन हुआ। और यहाँ से अगर ये कंप्लीट करता है और इसके बाद 24 का ब्रेकआउट होता है, फिर आप बड़ा टारगेट देखेंगे। यहाँ से देखेंगे तो एक बड़ा टारगेट ये वाला लेवल देखेंगे, आपको देखने को मिलेगा, जो लगभग लगभग इस स्टॉक को 48 से 70 के लेवल्स लेकर के जाएंगे। टेक्निकली वीकनेस इस स्टॉक में 15 के नीचे ही होगा, जब तक 15 के लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करे बिल्कुल वीकनेस नहीं है। तो ये पूरा कंसोलिडेट जोन है। अगर मोमेंटम कैप्चर करना है तो इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करें। अगर आप थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड कर सकते हैं, समय दे सकते हैं, तो बिल्कुल अभी भी धीरे धीरे एक्युमुलेट कर सकते हैं।